Hello friends, welcome back to my channel healthy lifestyle with Preeti. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि PREGNANCY TEST आपको कब करना चाहिए और अगर आपकी PREGNANCY TEST में दूसरी लाइन हल्की आती है तो आपको क्या करना चाहिए और किन कारणों की वजह से ऐसा होता है। तो इसी के बारे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। अगर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। यूरिन PREGNANCY TEST में आपकी जो लाइन है वो बिल्कुल हल्की आ रही है या फिर चार पाँच मिनट आपको जो है वेट करना पड़ रहा है, उसके बाद भी वो बिल्कुल लाइट सी लाइन आ रही है और आपको नहीं पता, आप ठीक से देख भी नहीं पा रहे हो उसको, इतनी लाइट है वो कि आपको बहुत ज्यादा ध्यान से देखना पड़ रहा है कि उसमें लाइन है या नहीं है। तो ये सब चीजें क्यों होती हैं, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं? जब भी हम फर्स्ट टाइम PREGNANT होते हैं तो हमारे जो माइंड में होता है काफी सारे क्वेश्चन होते हैं कि PREGNANCY TEST कब करना चाहिए, किस टाइम करना चाहिए, लाइन हल्की हो तो क्या प्रॉब्लम है, डॉक्टर को कब विजिट करना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं वो हमारे माइंड में होते हैं। तो सबसे पहले जो हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपने टेस्ट किया और चार पांच मिनट बाद लाइन आ रही है या फिर उसके बाद जो है आप बीटा एचसीजी जो ब्लड टेस्ट होता है वो करवाते हो, टेस्ट जो है निगेटिव आ जाता है और उसके बाद जो है आप ट्रैवल वगैरह कर लेते हो, तो उसकी वजह से क्या होता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। मानो अगर आपने pregnancy आपकी जो है कंसीव हो गया होगा और आपने ट्रैवल्स वगैरह कर लिए, बिल्कुल भी आप ध्यान नहीं रख रहे हो क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आप PREGNANT हो, तो कभी-कभी क्या होता है pregnancy मिस होने के चांसेस हो जाते हैं। तो आपको जो है ये सब कुछ चीजें नहीं करनी है। अगर आप pregnancy के लिए ट्राई कर रहे हो तो आपको जो है काफी सारे, अगर आप बहुत ज्यादा क्लोजली अपने आप को जो है ऑब्जर्व करोगे, आप pregnancy के लिए ट्राई कर रहे हो, क्लोजली खुद को ऑब्जर्व करोगे तो आपको पता चल जाता है। तो आज की वीडियो में अभी हम बात करने वाले हैं कि जो pregnancy में दूसरी लाइन है वो हल्की आती है तो आपको क्या करना चाहिए, किन वजह से वो लाइन आती है। सबसे पहला क्या होता है, अर्ली टेस्ट। आपने क्या है, आपको जो है आप बेबी कंसीव करने का ट्राई कर रहे हो या फिर आपने जो है आपको लग रहा है कुछ सिम्टम्स आपको महसूस हो रहे हैं कि आप PREGNANT हो सकते हो, तो आपने जो है पहले ही अपने टेस्ट कर लिया pregnancy का। मान लो आपकी जो डेट है वो भी एक हफ्ते बाद है और आपने जो है टेस्ट कर लिया है, तो क्या होता है कभी-कभी वो या तो वो लाइन आती ही नहीं है या फिर हो सकता है कि वो बिल्कुल हल्की सी लाइन आए, वो आपको अच्छे से आप देख भी नहीं पा रहे हो, ऐसी लाइन होती है और आप सोचते हो कि PREGNANT नहीं हो, निगेटिव आई है, या फिर कुछ इस तरह से आप सोचते हो कि निगेटिव है और आप सही है ट्रैवल वगैरह जो है वो कर लेते हो। तो आपको क्या करना है, इतनी जल्दी आपको टेस्ट नहीं करना है। या आपको लग भी रहा है अगर कि सिम्टम्स वगैरह हैं और आपको लाइन वो बिल्कुल हल्की दिखाई दे रही है, तो आपको क्या करना है, आपको जो भी एक हफ्ता है वो एक हफ्ते आप वेट करो और जो अपना टेस्ट है उसको रिपीट करो। हो सकता है कि वो जो लाइन है वो डार्क आ जाए और आप PREGNANT हो उसमें। कि मैं आपको अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा वो आपको मैं अपना बताती हूँ। तो क्या हुआ था, क्योंकि um, मेरा जो है काफ़ी टाइम से ट्रीटमेंट चल रहा था। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा मैंने जो था काफ़ी सारे ट्रीटमेंट्स वगैरह लिए थे और मैं जो था बेबी के लिए ट्राई हम लोग कर रहे थे। काफ़ी टाइम जो है मुझे हो गया था। पहली वीडियो में मैंने सब कुछ आपके साथ शेयर किया हुआ है।
तो जब भी उस मंथ तो मुझे थोड़ा सा ना अपने आप में बॉडी में कुछ चेंजेस लग रहे थे थोड़े थोड़े चेंजेस होते हैं, जैसे कि मुझे जो था बार बार यूरिन पास करने के लिए जाना पड़ रहा था, ये प्रॉब्लम मुझे पहले कभी नहीं थी। मेरी जो बॉडी थी वो काफ़ी लेजी लेजी सा मैं फील कर रही थी, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी। तो ये सब कुछ थोड़ी थोड़ी चीज़ें थी वो जो मैं की नोटिस कर रही थी, क्योंकि क्या होता है अगर आप पहले से आपको ये सब चीज़ें प्रॉब्लम नहीं है और जब एकदम से होती हैं तो आप ये चीज सब चीज़ें जो होती हैं वो नोटिस कर लेते हो। और क्योंकि आप बेबी के लिए ट्राई भी कर रहे होते हो तो आप जो है अपना ध्यान रखते हो। तो मैंने आई थिंक चार या पाँच दिन पहले अपना जो है टेस्ट कर लिया था और उसमें मेरी जो लाइन थी वो बिल्कुल हल्की सी लाइन आई थी, मतलब मैं उसको अगर बहुत ज़्यादा ध्यान से देख रही थी तो ही वो मुझे दिख रही थी। तो मुझे लगा कि चलो pregnant हूँ मैं, मैं आपके यहाँ पे एक पिक्चर भी डाल दूंगी उसकी। तो फिर भी मैंने जो था अपनी सेफर साइड के लिए, क्योंकि जब फिर मैंने अपने डॉक्टर को एक बार कंसल्ट किया, जो मैं दूसरे डॉक्टर के पास अपना ट्रीटमेंट जहाँ पे स्टार्ट किया था मैंने मैंने उनको फ़ोन किया और वहाँ पे पूछा, तो उन लोगों ने बोला कि आप जो है अपने पीरियड की डेट जो है उससे दो दिन बाद में जो है आप टेस्ट करना और तब फिर हॉस्पिटल आना। तो मैंने क्या किया कि मेरी जो पीरियड की डेट थी वो फाइव थी और मैंने जो था सिक्स में ही वापस से टेस्ट कर लिया, मुझसे नहीं हो रहा था। तो मैंने जब सिक्स में जो है दोबारा से टेस्ट किया तो वो जो था पॉजिटिव आ गई थी और लाइन जो थी इस बार वो काफ़ी डार्क जो है आई थी और दोनों लाइन जो थी वो बिल्कुल अच्छे से मुझे दिख रही थी। तो आपको जैसे कि आपकी अगर हल्की लाइन आई है, आपने बहुत जल्दी टेस्ट कर लिया है, तो आपको क्या करना है, आपको अपना जो टेस्ट है वो रिपीट करना है। तीन चार दिन या फिर एक हफ्ता रुकने के बाद आपको अपना टेस्ट रिपीट करना है। पॉजिटिव आ जाता है तो तुरंत आपको डॉक्टर के पास चले जाना है। क्या होता है आजकल बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो अगर आपकी जो पॉजिटिव आपकी प्रेगनेंसी है तो आपको डॉक्टर के पास चले जाना है और डॉक्टर से जाके अपने जो भी जरूरी टेस्ट या अल्ट्रासाउंड वगैरह है वो सब कुछ के बारे में पूछ लेना है, आपने कंसल्ट कर लेना है। दूसरा है कि आपको जो है किस टाइम टेस्ट करना है ताकि आपका जो रिजल्ट है वो बिल्कुल एक्यूरेट हो। तो जैसे कि डॉक्टर भी बोलते हैं कि आपको जो है मॉर्निंग में ही जो है टेस्ट करना चाहिए अपना। अगर आप मॉर्निंग में सबसे पहले जो यूरिन पास करते हो उससे टेस्ट करते हो तो वो सबसे ज़्यादा एक्यूरेट होता है। आप उससे टेस्ट करो, पॉजिटिव आ जाता है। या फिर अगर आप ट्राई भी कर रहे हो और उसमें निगेटिव आ जाता है, आपको ऐसा लग रहा है कि आप pregnant हो, तो आप जो है ब्लड टेस्ट भी करवा सकते हो, उससे जो है बिल्कुल अच्छे से आपको पता चल जाता है कि आप pregnant हो या नहीं हो। बट किस टाइम आपको करना है इसका जो जवाब है वो है कि आपको जो है मॉर्निंग के पहले यूरिन से ही जो है अपना pregnancy test करना है, वो सबसे ज्यादा एक्यूरेट जो है माना जाता है। तो आपको उसी टाइम अपना जो है ये टेस्ट करना है, तो उसमें काफी ज्यादा पॉजिटिव या फिर अच्छे रिजल्ट आने के जो चांसेस होते हैं वो होते हैं। अब तीसरा क्या होता है, आपने जो है अपना pregnancy test किया, पहले यूरिन से आपने किया, आपकी जो लाइन थी वो आपको हल्की सी दिखाई दी। अभी आप क्या है कि आप जो है डॉक्टर के पास नहीं गए और एक दो दिन आप जो है देख रहे हो कि अभी एक दो दिन के बाद जाएंगे या हफ्ता दस दिन के बाद जाएंगे। ऐसा बहुत लोग सोचते हैं कि हफ्ता दस दिन के बाद चले जाएंगे, इतनी जल्दी डॉक्टर के पास जाने की क्या जरूरत है। और आपको जो है एक दो दिन बाद या तीन चार दिन बाद थोड़ी बहुत स्पोर्टिंग होने लगी, आपको जो है ब्राउन डिस्चार्ज हो रहा है या फिर रेड ब्राउन ये डिस्चार्ज हो रहा है, आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, स्पोर्टिंग वगैरह अगर आपको आ रही है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास चले जाना है। अगर आपको हल्का सा भी नीचे जो पेट होता है, बिल्कुल नीचे जो हमारा पेट होता है उसमें आपको दर्द हो रहा है या फिर आपको स्पोर्टिंग डिस्चार्ज इसमें से कुछ भी अगर थोड़ी सी भी प्रॉब्लम है तो आपको अपने डॉक्टर के पास तुरंत जाना है, अपने अल्ट्रासाउंड वगैरह जो है वो करवाना है। क्योंकि आजकल क्या होता है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी, मिस्ड अबॉर्शन जैसी बहुत ज्यादा केसेस इनके बढ़ रहे हैं। तो आपको जो है जैसे ही आप अपना pregnancy test करते हो, मैं बोलूंगी कि आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास चले जाना चाहिए। वो आपको जो है आपकी जो प्रेगनेंसी है सबसे पहले वो उसको डिटेक्ट कर लेंगे कि जो प्रेगनेंसी है वो यूट्रस में आ गई है कि नहीं। यूट्रस की जो लाइन होती है, लाइन से आके अगर आपकी प्रेगनेंसी जो आपका भी एम्ब्रियो होता है वो अगर वहां पे आके चिपक जाता है तो आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल ठीक होती है, हेल्दी होती है। अगर जो आपका जो एम्ब्रियो है, जो बच्चा है, बेबी है, वो अगर ट्यूब में ही फंस जाता है, ट्यूब में ही रह जाता है, वहीं पे वो इम्प्लांट हो जाता है, तो उसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं। वो आपके लिए बहुत ज्यादा रिस्की होती है। अगर आप बहुत जल्दी उसको डिटेक्ट नहीं करोगे, आपकी जो ट्यूब है वो डैमेज हो सकती है, आपको भी काफी ज्यादा रिस्क हो सकता है। तो आपको जो है आपने प्रेगनेंसी अपने डिटेक्ट कर लिया, आपको पता चल गया कि आप pregnant हो, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर के पास चले जाओ। वेट करने का आज की डेट में कोई सेंस नहीं बनता है, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम्स उसकी वजह से हो जाती हैं। अब मिस्ड अबॉर्शन क्या होता है, कभी कभी क्या होता है कि बेबी यूट्रस में आके सब कुछ ठीक है, तो क्या होता है कुछ दिनों बाद आपको स्पॉटिंग होने लगी है, या फिर क्या होता है कभी कभी आपको स्पॉटिंग नहीं होगी, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको लगेगा कि आप बिल्कुल ठीक हो। और क्या होता है बेबी की जो है हार्ट बीट या तो आती नहीं है, चली जाती है, या फिर आने के बाद, या फिर बेबी की जो ग्रोथ होती है वो रुक जाती है, तो मिस्ड अबॉर्शन या तो वो अपने, अपने आप हो जाता है, या फिर बेबी की जब ग्रोथ नहीं हो रही होती है तो आपको जो है डॉक्टर के पास जाके अबॉर्शन अपना करवाना पड़ता है, क्योंकि बेबी की जो ग्रोथ है वो आगे नहीं हो रही होती है, तो ये सब कुछ चीजें प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो आ, मैं कहूंगी कि अगर आपने जैसे ही आपने जो है अपना pregnancy test किया, आपकी जो है लाइन आपको दिखी, चाहे हल्की दिखी, डॉक्टर के पास जाओ, अपना ब्लड टेस्ट करवा लो, कंफर्म करो और अपने जो है मेडिसिन वगैरह ले लो। रिस्क लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आ, बिल्कुल अपना जो है आप श्योर रहो पहले से ही, जो भी ये सब चीजें आपको करनी है, बिल्कुल रिस्क मत लो कि अभी हफ्ता दस दिन बाद जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी आप मत करो। काफी टाइम से जो है टर्मिनेशन पिल ले रहे हो कि प्रेगनेंसी आपको ना रुके, इस, जो इसके लिए पिल्स आती हैं, गोलियां आती हैं, अगर आप वो ले रहे हो और फिर आप बाद में चाहते हो कि अभी जो है काफी टाइम से आप ले रहे थे और अभी आप चाहते हो कि बेबी हो जाए, तो आपने जो पिल्स वगैरह हैं वो लेनी बंद कर दी हैं और आपको आ, ऐसा लग रहा है अभी नेक्स्ट मंथ कि आप जो है pregnant हो और आप जो है टेस्ट करते हो तो वो हल्की लाइन आ जाती है। वो क्या होता है, आपकी जो बॉडी होती है, जब आप pregnant होते हो तो हमारी जो बॉडी होती है उसमें अब बीटा एचसीजी हार्मोन्स जो है वो प्रोड्यूस होता है बेबी इम्प्लांट होने के बाद। तो या तो एचसीजी जो है वो कम होगा अगर आपकी बॉडी में, तो आपकी जो दूसरी लाइन है वो नहीं आती है या फिर बहुत हल्की आती है, क्योंकि जो एचसीजी है वो अभी इतना उसका लेवल नहीं हुआ है कि जो प्रेगनेंसी है वो अच्छे से डिटेक्ट कर पाए। तो इसलिए भी कभी-कभी जो होती है वो दूसरी लाइन जो होती है वो बहुत ज्यादा हल्की आती है।
इस केस में भी आपको क्या करना है, अपना जो है वेट करना है, रिपीट करना है अपना टेस्ट और उसके बाद अपने डॉक्टर के पास चले जाना है। अभी बात करें स्पॉटिंग के बारे में, अगर आपको जो है रोज स्पॉटिंग हो रही है तो आपको जो है अपने डॉक्टर के पास चले जाना है। हो सकता है कि आपका जो है मिस्ड अबॉर्शन या फिर एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो। अपने आपको बता दिया एक्टोपिक प्रेगनेंसी होगी तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ सकती हैं। अब बात करते हैं कि आपको जो PREGNANCY TEST है वो कब करना चाहिए, मतलब वो टाइम ड्यूरेशन जो होती है वो क्या होनी चाहिए। तो जैसे कि आपको पता होगा कि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो प्रेगनेंसी सॉरी आपका जो भी पीरियड है वो कितने दिन में आता है। जैसे कि कुछ लोगों का पीरियड जो होता है वो 28 दिन में आता है, कुछ का 30 में आता है, कुछ का 34 32, मतलब सबका अलग अलग जो है वो साइकिल होती है। तो आपको पता होगा कि आपकी जो डेट है वो कब आती है। जैसे कि आपकी 28 दिन में आती है तो आपको पता होगा। तो आपको क्या करना है, जब भी आप प्रेगनेंसी अपना जो है टेस्ट करोगे तो जब आपके पीरियड के 28वें दिन होता है जो वो आप टेस्ट कर सकते हो। आप बताऊं, मेरा जो पीरियड है वो 28 डेज का उसका साइकिल है, तो मैं क्या करूंगी, अपनी जो नेक्स्ट समझो कि मुझे 30 तारीख में पीरियड जो है वो आना है, तो मैं अपना 28 में टेस्ट कर सकती हूँ। 28 में आप टेस्ट करोगे तो क्या होगा, वो कभी-कभी उसमें रिजल्ट पॉजिटिव जो है आ सकते हैं। वो काफी चांसेस आपके होते हैं। आप अपनी बॉडी में जो है काफी सारे सिम्टम्स जो है फेस कर रहे हो। कभी-कभी आपको जो खाना सबसे फेवरेट था वो आपको अच्छा नहीं लगता है, या फिर आपका खाना खाने का मन नहीं करता है, यूरिन बार-बार पास करने के लिए जाना पड़ता है। ये सब चीजें जो होती हैं छोटी-छोटी, आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको ये सारी चीजें सिम्टम्स जो है वो फील हो रहे हैं और आप वेट बहुत ज्यादा नहीं करना चाहते हो, तो अपनी जो भी आपकी ड्यू डेट होती है पीरियड की, उससे 2 दिन पहले आप अपना टेस्ट कर सकते हो। लाइन हल्की आती है तो सेम टेस्ट को रिपीट करो और आपकी जो डेट है वो जो भी आपकी टेस्ट है वो पॉजिटिव आ जाएगा, उसमें आपको टेंशन लेने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है। और अगर लाइन जो है वो हल्की आती है तो इसका मतलब है कि जो बीटा एचसीजी है वो अभी उसका जो लेवल है वो कम है, तो इसलिए जो है वो लाइन हल्की आई है। वेट करो, रिपीट करो, लाइन आ जाएगी। होता है वो मॉर्निंग में ही करना है। अभी क्या है, लाइन हल्की आई थी और आपने जो है टेस्ट रिपीट किया, अगर उसके बाद लाइन जो है वो हल्की ही आती है वापस या ऐसा कुछ होता है, ब्लड टेस्ट कराओ। ब्लड टेस्ट में अगर आपका जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आ जाता है तो अपने डॉक्टर से जाके तुरंत मिल लो। जो भी आ, आपके डॉक्टर होते हैं, गायनी होती है, उनसे जाके तुरंत आप कंसल्ट करो कि आप pregnant हो और उस, वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे कि आपको अभी क्या करना है। और अगर आप pregnant, उसमें जो होता है आपकी रिपोर्ट निगेटिव आती है, इसका मतलब आप pregnant नहीं हो। जैसी आपकी लाइफ चल रही थी वैसे आप सब कुछ कर सकते हो। उसमें जो टेस्ट होता है ब्लड टेस्ट, वो 100% एक्यूरेट होता है कि जो अभी आप pregnant नहीं हो।
उस ब्लड टेस्ट से हंड्रेड परसेंट आपको जो है पता चल जाता है कि बीटा एचसीजी का लेवल आपकी जो आ, कितना है आपकी बॉडी में। अगर पॉजिटिव आता है तो तुरंत जाके अपने डॉक्टर से मिलो, वो आपको जो है सपोर्टिव मेडिसिन वगैरह जो भी होती हैं बेबी के लिए, प्रेगनेंसी सपोर्ट के लिए, वो सब कुछ दे देते हैं। जो इंजेक्शन वगैरह होते हैं सपोर्ट के लिए वो दे देते हैं। उससे क्या होता है, बेबी की जो ग्रोथ है वो अच्छे से होना स्टार्ट हो जाती है। और वो आज की डेट में मैं बताऊंगी आपको तो बहुत ज़्यादा जरूरी है, आपको क्लोजली अपनी प्रेगनेंसी को डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपको जो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती है। कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, stay safe, stay healthy.